मोतिया बिंद को गलानी की पासत अगर गुनिया में किसी चीज में है तो वो कांदे की रस्मन बिना ओपरेशन अगर आपको आँखें ठीक रखनी हैं तो कांदे का रस सतत आँखों में डाले जिन्दगी भर आप चाहते हैं कि आँखों को चश्मा ना चड़े और कभी भी आँखें आपकी खराब ना हो तो कांदे का रस आप अपने आँखों में डाले आप मैंसे किसी को भी मोतिया बिंद हो गया हो और आप नहीं चाहते कि आपका ओपरेशन हो या आपके पास ओपरेशन करानी के लिए पैसा नहीं है तो आप कांदे के रस से मोटिया बिंद को गला सकते हैं और आखें ठीक कर सकते हैं इसको कितने दिन लेना है कैसे लेना है इसका सूत्र में बता देता हूँ काज़ पहन हो तो लिख लिजे क्योंकि ये बहुत काम आए पाथ एक चमच पांडरे कांदे का रस लाल वाले में कोई आउशदी गुण नहीं है वो तो खाने के लिए आप खा सकते हैं आउशदी गुण उसमें नहीं है आउशदी गुण जो है वो पांडरे कांदे में ही है तो पांडरे कांदे का एक चमच रस ले लीजे एक चम्मच इसमें लिंबू का रस मिला दीज़े एक नीबू आता है जिसको बेदाना नीबू कहते है जिसमें ज़्यादा बीज नहीं होते है वो बहुत अच्छा है तो एक चम्मच लिंबू का रस एक चम्मच पांड़े कांड़े का रस फिर इसमें आप मद मिला देज़े लगवक तीन से चार चमच मद और इसी में एक चमच गुलाब जल मिला देज़े ये चारों को मिला कर एक बाटली में भरते रख ली और खुब अच्छे से हिला कर एक एक थे माँख में डाली एक महीने लगातर डाल दिया तो मुतिया बिंद आपका कटके निकल जाए गुलाब जल एक चमच है जितना आपका कांदे का रस उतना ही गुलाब जल उतना ही नीगु का रस लेकिन मद इसमें तीन से चार पट जाते तीन से चार चमच मद अब ये जो सल्यूशन तयार हुआ है इसको बाटली में बरके रखेंगे चार पाच महिने ये खराब नहीं होता इसको रूम टेंपरेचर पर भी रखा जा सकता है जरूरी नहीं है कि हमेशा इसको फ्रीज में रखना खाली सीधे रूम टेंपरेचर पर रखे रात में सूते समय एक एक दो दो थे हम आँख में डालते रहे एक सवा महिने के बाद आपका मोतियाविन खतम कर देगा और एक बीमारी है आँखों की जिसको ग्लुकोमा कहते हैं ग्लुकोमा ग्लुकोमा मने काला पानी आँखों में हमेशा काला काला दिखता है और कुछ दिखता ही नहीं उनकी भी ये सबसे अच्छे होशन और एक बीमारी है आँखों में जिसको retinal detachment कहते हैं आँखों का ये जो retinal परदा है ये खिच जाता है आगे या पीछे उसमें भी ये सबसे अच्छा कामा का फिर मैंने एक और experiment किया मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखों पर अब उनके माबाप बहुत परेशान है कि ये चश्मा कैसे उतरे मोटे मोटे चश्मे हैं छोटे बच्चों तो मैंने उनको भी सिखा दिया देखो सबेरे सबेरे सोकर उठो और मूँ का थूक आँख में लगाओ काजल की तरह से तो बच्चों ने चालू कर दिया बच्चे बहुत बोले होते हैं सीधे होते हैं कोई भी बात अगर समझ में आए तो करते हैं अब आपको हैरानी होगी कि चश्मे उतर गए सिर्फ ये लार लगाने से आप भी करके देख लीजे जिनको भी चश्मे बस अंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरे आपको थोड़ा देर में उतरेंगे लेकिन उतर जाएंगे उम्र जादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाएंगे आखों की रोशनी बढ़ानी है तो मू की लार सुबह सुबह की आखों में लगाईए काजल की तरह से और एक बताता हूँ एक बीमारी आती है जिसको हम कहते है conjunctivitis आखों की बीमारी है अक्सर उसमें आखें लाल हो जाती है आखों में बहुत जलन होती है जैसे खून उतर आया हो आखों में वो condition हो जाती है कोई भी आयुर्वेद की दवा आप खाएंगे तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है लेकिन अब की बार अगर ये बीमारी आये तो आप ये करना सुबह सुबह उठते ही मूँ की लार लगाना 24 गंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी कहां गई 24 गंटे में ठीक होते है conjunctivitis अगर बच्चों में बच्पन से आँखों के ऐसे कोई रोग है जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है आठ साल का है उसका मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ उसकी आँखें टेड़ी है वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता पिता गरीब है और वो आपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है और उसका टेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में केते हैं बहेंगापन उसका बहेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिल्कुल बीच में सेट हो रही तब मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वैग्यानिक को पूछा दिल्ली में कि ये लार में क्या है एक्चुली इसका एक्टिव इंग्रेडियन्ट क्या है तो उन्होंने का भहिया जितने एक्टिव इंग्रेडियन्ट मिट्टी में है वो सब लार में है तो मैंने आपको बड़ा है मिट्टी में 18 एक्टिव इंग्रेडियंट्स हैं लार में वो सब के सब है इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीमती है बेश कीमती है इसको कभी नश्ट नहीं करना इसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करते और दो चार बाते बता दू क्या क्या रोग और ठीक कर सकते आपके शरीर में कोई दाग हो गया धबा हो गया जैसे जल गए जलने का दाग होता है न उस पर नियमित रूप से सबेरे की लार की थोड़ी थोड़ी मालिश करते रही है 6-8 महिने में धगा धबा बिलकुल साफ हो जाए जले हुए का धबा शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग दिख रहा है या काला दाग हो गया या फलाना हो गया या ढिमाका हो गया एक्जीमा हो गया मालो खराब बीमारी की बात करूँ एक्जीमा हो गया एक्जीमा पे रोज सुबह की लार लगाईए मालिश करते रही है 6-8 महीने के बाद देखिएगा साफ और एक्जीमा से भी ज्यादा खराब बीमारी है सोराइसिस वो भी ठीक होती है इसी लार से बस इतना है कि साल भर करना पड़े मुफत का इलाज है फोकट का इलाज है बागबट जी ने जितने भी इलाज बताये हैं सब फोकट के और मुफत के बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है तो आप इसकिन डिसीज में इसका एक्सपरिमेंट करिए आखों की बीमारियों में इसका एक्सपरिमेंट करिए घाओ हो जाएं कहीं शरीर में उस पर एक्सपरिमेंट करिए फोड़े फिंसियों पर इसका एक्सपरिमेंट करिए मैंने ये चारों एक्सपरिमेंट कियें बहुत अच्छे रिजल्ट है आप भी करिए, रिजल्ट आपको भी मिलेंगे बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए तो आपने अपना दुख तो कम कर लिया आप दूसरों का भी कम कराईए ना तब ही मोक्ष जाएंगे परकार की वीडियो के लिए मेरी चैनल को लाइक कीजिएगा